हाई गाइस विल्कम बैक तो माई चैनल प्यूटी एक्सपर अरीबा मैं अरीबा आज आप लोगों को वी एल्सी लवंग मॉस्टराइजर के बारे बताऊंगे और इकिस स्कीन टाइप के लिए वो भी बताऊंगे सो गाइस लेट गेट स्टाड़े नाव आज मैंने विल्सी नेच्रल सेंसल लवंग मॉस्टराइजर लिया है नॉर्मल टू ओई स्कीन टेपेंस जिहां मेरे अक्सर वीवर्स मुझे कहते हैं कि मैं यह ओई स्कीन वाले लगा सकते हैं कि नहीं यह ओल्वीज इस तरह का कोस्टन होता है आज मैं आप लोगों की इस तरह की प्रॉल्वम को सौर्फ कर दो कि जी हां ड्राइ स्कीन वाले अलग मॉस्टराइजर अपने स्कीन टाइप चुने और ओई स्कीन वाले अलग जी आज मैंने नॉर्मल टू ओई स्कीन वाले लोगों के लिए किया है जी हां यह यह नॉर्म साने लगते हैं तो सुगाइस तो उन लोगों के लिए ही लवंग कैसा गत्व है जो हमारे स्कीन की जो पिंपल साने वाले जो बैक्टिरिया होते हैं उसे करोकता है और हमारे स्कीन पे जो पिंग्वर्टेशन सीबम होते हैं उसे खतम करता है और एकने को भी रोकने में बहु के सो जाए इससे क्या होगा उसके जो एक्नी होती है वो नेचरली रूप से खतम होने लगेंगे और पिंग मिटेशन भी लाइट होने लगेगा तो इसे मैंने एक सो साथ रुपय में पर्चिस किया है यह 100 ml है यह यह ओले स्कीन वालों के लिए मौस्टराइजर होगी और मौ इसे नेचरल साइंस की हानी मौस्टराइजर वो ड्राइज स्कीन वाले यूज करें लवंग वाले ओली स्कीन वाले यह जो आप स्वाप पे खरीदने जाएंगे तो सब कीपर से बोल सकते हैं अब मैं इचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल भी दूंगी ओली स्कीन आप व यह जो इसे बार कोड होती है यह और इचनल पर्डक की पहचान होती है और इसकी थीकनेश भी तो फ्रेंड और इसकी क्या ही क्लेम करते हैं दा मौस्राइजर इंडिज विट गोफ लॉंग और एक्स्राइज नेम और यूरोफिया यह थो ग्रॉलिंग अक्ने अच्छिए अच्छिए आप दिन बें दो बर लगा सकते हैं बटाइज है विंटर में आप इसे टू टायम लगा है बगर समर और रेनी सिजन में आप इसे ओन ताइम और नाइट में ही लगा है और एक इसमें इंगेडेंस किया किया है एंनेंस, से टिवीज, पाइनेबल, आप पर्षेस करेंगे तो प्रचल जाएगा और अई उर्वेधिक प्रडक्स पॉर इस्टरन यूज अनली इसे कोई साड़ एफेक्ट नहीं है मुस्टराइजर से अप लगाएं वापकी स्कीन पे ठीक होगा ये लगाएं तो इसे कोई साड़ एफेक्ट नहीं होगा कि आपको दिखा रही हो कि क्लिंजिंग मिल्क इसी तरह से अप पूरी तरह से अप्जॉब अच्छे से कर लें और कोई तरह करते भी ना करें धीरे-धीरे स्लो करकि नीचे की तरफ अप्वड मौसां में और सर्कुलर मौसां में चीक पे मसाज कर लें इसे अपकी स्कीन पर और से लगाने के बाद बता देती हूं फ्रेंड्स आपको एक अलग सी सेंसिटिविटी फील होगी अपनी फेस पे एक जिंजिनाट टाइप लगेगा और इसके में थोड़ी सी बैड लगेगी कुछ लोगों कुछ लोगों को अच्छी लगेगी तो इसलिए इसे जरूर करें वीडियो वीडियो को शेर करना बिल्कुल भी ना बूले अगर आप मिरी वीडियो को शेर करेंगे तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी मिलेगी और इससे रिलेटेट कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे जरूर कमेंट करें मैं आप लोगों को हाफ एन करें में अंसर करूंगे तब तक के लिए बाइबाइबाइबाइब चेक क्यार प्लीज यसे यूज करें और मुझे वीडिबेक जरूर दी बाइबाइबाइब चेक क्यार में ओल वीडियोज